STN चैनल के खास मुलाकात कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। हम हर रोज़ एक नए मेहमान से आपको रूबरू कराते हैं। आज इसी श्रृंखला में हमारे साथ वरिष्ठ साहित्यकार, कथाकार श्री विजय जी जोशी हैं। विजय जोशी जी से जानेंगे इनके जीवन परिचय के बारे में, साथ ही साहित्य से जुड़ी कई चीज़ें इनसे हम आपको अनुभव कराएँगे। आइए बात करते हैं हम विजय जोशी साहब से। विजय जोशी साहब, आपका हमारे स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
विजय जोशी जी, आप अपने जीवन परिचय के बारे में बताएँ, आप कहाँ से हैं, आपकी शिक्षा कहाँ से हुई और आपने साहित्य के क्षेत्र में कैसे कदम रखा और साथ ही तो काव्य की प्रेरणा आपने किसने दी?
धन्यवाद दिनेश जी। मूल रूप से मेरा तो ये मानना है कि जब तक अपना परिवेश और पारिवारिक संस्कार यदि सकारात्मक हैं तो आपका अंदर छिपी प्रतिभा स्वतः ही उभरने लगती है।
जी। बहुत खूब।
<clears throat> आपने पूछा कि भाई मेरा तो मूल रूप से मैं झालावाड़ राजस्थान का हूँ तो झालावाड़ का परिवेश वैसे भी साहित्यिक और सांस्कृतिक और कला के दृष्टि से काफ़ी समृद्ध रहा है।
जी। जी।
और जिस परिवार में मेरा जन्म हुआ, मेरे पिता श्री रमेश जी वारिद, जो स्वयं एक अच्छे साहित्यकार और पुरातत्ववेत्ता इतिहासविद थे, उनकी संरक्षण में मेरा और ये लेखन कार्य शुरू हुआ।
जी।
वैसे तो पूरा पारिवारिक माहौल ही ऐसा रहा कि दादाजी और दादी जी का जो संगीत का था, हमारे अभी भी जो सुबह शाम की आरती होती है वो साजो साज से होती है।
जी।
तो संगीत का वातावरण हमको शुरू से ही मिला और लोक कला से जुड़ाव हमारी दादी और नानी से मिलता रहा, क्योंकि जो अपने पारंपरिक व्रत त्योहार वगैरह पर वो आते हैं, उन पे मानना, कला, ये सब चीज़ें चलती रहती है तो हम भी देखते रहते थे और कलाकारी करते रहते थे।
जी। जी। जी।
तो मूल रूप से सृजन का जो बीज उत्पन्न हुआ वह संगीत और कला के माध्यम से उत्पन्न हुआ।
जी।
इस संगीत और कला के माध्यम से धीरे धीरे जब पढ़ाई का परिवेश चलता रहा तो हमारी प्राथमिक कक्षाएँ और उच्च प्राथमिक कक्षाओं में ऐसे गुरुजी मिले कि जिन्होंने हमारी प्रतिभा को पहचाना कि भाई ये कुछ गा सकते हैं या कुछ बोल सकते हैं।
जी।
तो उन्होंने जो शनिवारी बाल सभा हुआ करती थी, दिनेश जी आपको तो याद होगा कि अपने वहाँ पे शनिवारी बाल सभा में हमें काफ़ी अवसर मिला।
जी जी।
उस समय हमारी जो हमारे पाठ्यक्रम में जो जो कविताएँ थी, जो जो निबंध थे या जो जो कहानियाँ थी, उनका प्रस्तुतिकरण हम करते रहते थे। इससे हमारे को एक अंदर एक मतलब साहस की भी वृद्धि हुई और एक मतलब ये विश्वास भी जगा कि हम कुछ कर सकते हैं और हमारे गुरुजी का काफ़ी उसमें योगदान रहा। तो इस तरह से हमारा प्रस्तुतिकरण वहाँ पे अच्छा होता रहा। वो प्रस्तुति का ये माध्यम रहा कि जब हम कोटा में आए सत्तर के दशक में, पापा का यहाँ म्यूज़ियम में स्थानांतरण हो गया था, तो यहाँ आए तो यहाँ पे कला का परिवेश मिला ही सही और सूचना केंद्र वगैरह यहाँ सब जगह कला प्रदर्शनी हुआ करती थी। तो मेरी सबसे पहली कला प्रदर्शनी लगी जब मैं सातवीं कक्षा में था और रेखांकन किया था, राधा कृष्ण का चित्र बनाया था, तो वो काफ़ी रहा। उस समय नटवर त्रिपाठी जी वगैरह थे उस समय सूचना केंद्र में। तो धीरे धीरे ये कला के माध्यम से मेरी सृजन क्षमता को एक तरह से उभारने का एक अवसर प्राप्त हुआ। और फिर जब मूल रूप से मैं विज्ञान का विद्यार्थी हूँ और महात्मा गांधी से मैंने हाई सेकेंडरी करी, कॉलेज से, गवर्नमेंट कॉलेज से एमएससी वनस्पति शास्त्र में किया, लेकिन कला का जो था, कला का जो परिवेश था वो अंदर विज्ञान के साथ साथ आकार ले रहा था। और ज्यों ही हमने विज्ञान के लेख लिखना आरंभ किए और सबसे पहले नवज्योति में मेरा एक लेख छपा था वृक्षों से संबंधित, तो मुझे एक प्रेरणा मिली। तो इस तरह से पापा का भी सम्मान मिला श्री रमेश जी वारिस साहब का कि हाँ तुम लिख सकते हो, लिखो और अपना काम पढ़ के और रिसर्च करके अपना काम करो। धीरे धीरे वो आलेख छपने लगे और फिर सर्वप्रथम एक कहानी लिखी, वो भी विज्ञान से संबंधित थी। उसका शीर्षक था टीस। वो टीस कहानी आकाशवाणी कोटा से प्रसारित हुई। जब आकाशवाणी कोटा से कहानी प्रसारित हो गई तो लगा कि मैं कहानी का भी लिख सकता हूँ। तो धीरे धीरे ये कहानी का क्षेत्र मेरा सृजन होता रहा। और सर्वप्रथम राजस्थान साहित्य अकादमी उदयपुर से मेरा प्रथम कहानी संग्रह खामोश गलियारे उन्नीस सौ छियानवे में वहाँ के आर्थिक सहयोग से प्रकाशित हुआ और इसे नटराज प्रकाशन दिल्ली ने प्रकाशित किया। तो ये मेरे लिए एक संबल था और घर का परिवेश भी ऐसा ही रहा। फिर मेरा कहानियाँ लिखता रहा नवज्योति में और इनमें कहानियाँ छपती रही। इसी बीच में आनंद लक्ष्मण जी खांडेकर साहब का एक पत्र निकलता था, हाड़ौती गंगा। तो उन्होंने हाँ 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 स्वतंत्रता सेनानी थे।
स्वतंत्रता सेनानी थे।
तो उनका एक पत्र निकलता था हाड़ौती गंगा। तो उन्होंने कहा यार विजय तुम इसमें भी लिख रहे हो हिंदी में भी, तो कुछ राजस्थानी में भी लिखो, हाड़ौती में भी। तो वहाँ से मैंने हाड़ौती में विज्ञान के लेख लिखना आरंभ किया। मूल रूप से जो हिंदी में लिखे हुए थे विषय वही लिए ताकि वो भाषा का एक स्वरूप खड़ा हो सके। उनकी मंशा भी यही थी कि हाँ हाड़ौती में भी लिखा जाए। तो उसमें मेरे आलेख छपते रहे, कुछ कविताएँ छपी उसमें। इस तरह से मेरा हाड़ौती में लेखन शुरू हुआ। और जब आ, मैं डॉक्टर कन्हैयालाल जी शर्मा जो भाषाविद रहे हैं हाड़ौती के, राजस्थान के, उन्होंने कहा कि भाई कहानियाँ हाड़ौती में भी लिखो ना जब लिख रहे हो लेख। तो मैंने प्रथम कहानी लिखी राम फूलियो, क्योंकि विजय विज्ञान विषय से जुड़ा हूँ, अध्यापन से जुड़ा था तो एक परिवेश मिला। तो उन्होंने उस कहानी के एक एक लाइन में मेरे बहुत संशोधन किए कि हाड़ौती भाषा को खड़ा करने के लिए हमें इसकी एक रूपता लाने के लिए ये ये प्रयास करने होंगे। उस प्रयास में उन्होंने, क्योंकि मूल रूप से झालावाड़ का हूँ तो मेरे मालवी भाषा का जो असर है वो रहता ही है। तो वो छः लगाने का मतलब यहाँ हाड़ौती में तो छः लगता है और वहाँ है लगता है, था लगता है। तो उन्होंने बहुत मतलब संशोधन करके उसको एक रूपता के मार्ग में लाने के लिए मुझे एक निर्देशन दिया और परामर्श भी दिया। उस हिसाब से फिर मेरी एक ग्यारह कहानियाँ संकलित हुई और राजस्थानी भाषा साहित्य एवं संस्कृति अकादमी बीकानेर के सहयोग से प्रथम कहानी संग्रह मंदिर में एक दन उन्नीस सौ अट्ठानवे में प्रकाशित होकर आया। ये मेरे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि रही और लोगों का वो रहा, सहयोग भी रहा कि मैं मेरे लेखन को तराशते रहे, अवसर प्रदान करते रहे और इस तरह से ये सिलसिला चलता रहा। यही नहीं, क्योंकि कला से जुड़ा हुआ था तो कला प्रदर्शनियों के साथ साथ जब कला हमारे साथियों की कला प्रदर्शनी लगती तो मैं उनकी एक रिपोर्टिंग तैयार करता तो वो रिपोर्टिंग भी कला समीक्षा के रूप में उभर के सामने आई। तो वो नेशनल जितने भी राष्ट्रीय पत्र पत्रिकाएँ थी, राजस्थान पत्रिका, दैनिक हिंदुस्तान, पांचजन्य राजस्थान पत्रिका, नवज्योति, फिर बाद में भास्कर भी आया। कुछ अपने यहाँ के स्थानीय पत्र पत्रिकाओं में भी मेरे उन कला समीक्षा की रिपोर्ट छपी। तो इस तरह से मेरा समीक्षा के क्षेत्र में भी धीरे धीरे मेरा यात्रा चलती रही। और इस यात्रा का परिणाम ये रहा कि सर्वप्रथम नवनीत हिंदी डाइजेस्ट में मेरी एक समीक्षा छपी तो मेरे को एक विश्वास हुआ कि अपन एक समीक्षा हिंदी साहित्य के क्षेत्र में भी कर सकते हैं। फिर धीरे धीरे ये समीक्षा का क्षेत्र चलता रहा, पत्र वाचन करते रहे और अकादमी के सहयोग से जो पत्र वाचन हुआ, समीक्षा संगोष्ठी हुई या विमोचन समारोह में, समीक्षाओं में जब मैंने वो पढ़ना, पत्र पढ़ना प्रारंभ किया तो एक समृद्ध मेरे लिए एक अवसर मिला। उस अवसर से मेरी प्रथम जो है वो समीक्षा की कृति आई। वो था मेरे, हमारे यहाँ के थे समकालीन कथाकार प्रहलाद सिंह जी राठौड़, उनके कथ्य और शिल्प पे आई। तो प्रथम मेरा समीक्षा ग्रंथ आया तो वह प्रहलाद सिंह जी राठौड़ की कहानियाँ, कथ्य और शिल्प, और उसी साल समीक्षा के पथ पर एक पुस्तक आई जिसमें विभिन्न साहित्य अकादमियों के सहयोग से जो मैंने पत्रवाचन किए थे, जिन पुस्तकों पे मेरी समीक्षा थी, जहाँ मैंने उनको पढ़ा था, उनका एक संकलन तैयार किया और वह समीक्षा के पथ पर 2012 में मेरा वो आया। इस तरह से ये सिलसिला चलता रहा और अभी तक मेरे पाँच कहानी संग्रह, दो उपन्यास और पाँच ही समीक्षा ग्रंथ प्रकाशित हो चुके हैं, जिसमें एक ये शोध समीक्षा ग्रंथ है और वर्तमान में भी मेरा ये लेखन चल रहा है दिनेश जी। और ये मेरी एक सूक्ष्म यात्रा का एक सूक्ष्म विवरण जैसा आपने पूछा उस तरह से मैंने प्रयास किया।
जो जोशी जी बहुत ही अच्छी चीज़ बताई आपने और ऐसे ऐसे साहित्यकार आज हाड़ौती में मौजूद हैं और लोगों तक साहित्य की बातें पहुँचा रहे।
जी।
जोशी जी आपके साहित्यिक गुरु कौन रहे जिनसे आपको प्रेरणा मिली?
हाँ। बिल्कुल, मैंने जैसा मैंने आरंभ में बताया था दिनेश जी आपको, क्योंकि मेरा पारिवारिक वातावरण ही मूल रूप से सांस्कारिक सृजन परिवेश को लिए हुए था, इसलिए मेरे गुरु और पिता श्री रमेश वारिद रहे, जिन्होंने मुझे लिखने की प्रेरणा तो दी ही, साथ ही उन्हें दिशा निर्देश भी दिया और एक संरक्षण भी दिया कि तुम लिखते रहो। लेकिन उनका ये था, खुद एक साहित्यकार थे, अच्छे लेखक थे, अच्छे पुरातत्वविद थे, इतिहासविद थे, लेकिन उन्होंने हमेशा जब भी लगा कि विषय के लिए आपको कुछ भी लिखना है तो पहले उसकी पढ़ाई करो। तो उन्होंने लाइब्रेरी, मैंने तब मैं रामपुरा की अपनी नगर परिषद की लाइब्रेरी थी उसमें जाता था, सीएडी की लाइब्रेरी थी, हमारे कॉलेज की लाइब्रेरी थी।
जी।
तो जो जिस विषय पे मुझे कुछ अध्ययन करना होता था या लिखना होता था तो उसका पहले अध्ययन करता, फिर लिखता, फिर अगर आवश्यकता होती तो हमारे गुरु पिता जो उसे देखते, अन्यथा यूँ कहते थे आप भिजवा दें। बस वो एक दो बार का ये सिलसिला रहा, फिर उनको इतना विश्वास हो गया कि हमें अपने आप में एक संस्कार डेवलप हो गया, एक अनुशासन विकसित हो गया, जिससे हम लिखने की प्रेरणा स्वतः प्राप्त करते रहे और लिखने का सिलसिला जारी रहा।
जोशी जी किस किस काव्य विधा में आपने लिखा और प्रमुख काव्य विधा कौन सी है आपकी?
हाँ दिनेश जी, मूल रूप से मेरा जो विधा है वो कहानी है। मेरा लेखन का प्रारंभ भी गद्य से हुआ। ये भी एक मतलब संयोग मानो कि लोगों का लिखना या लेखकों का लिखना सर्वप्रथम कविताओं से होता है या कुछ तुकबंदी से होता है या कुछ काव्य भाव उत्पन्न होते हैं, लेकिन मेरा जो लिखना शुरू हुआ वो गद्य विधा से, आलेखों से हुआ। ये रिसर्च के लेख निकले विज्ञान से संबंधित, और वही हिंदी साहित्य से संबंधित विधा जो विकसित हुई वो निबंध की हुई और आलेखों की हुई, फिर कहानियों की हुई। तो मेरा मूल रूप से कहानियाँ की विधा है, और बीच-बीच में जब भाव आते हैं तो कविताएं भी लिखी, कुछ गीत, एक आध गीत लिखे भी हैं मैंने, और वो सिलसिला चल रहा है। लेकिन मूल रूप से कथा, उपन्यास और समीक्षा मेरा ये मूल लेखन का क्षेत्र है और वो उसमें वर्तमान में मैं काम कर रहा हूँ, चित्रकारी के साथ साथ भी।
जोशी जी जी। जोशी जी आज समाज को क्या संदेश देना चाहेंगे आप अपने लेखनी के रूप में, साहित्यिक रूप?
बिल्कुल दिनेश जी, ये बहुत सामयिक प्रश्न है और बहुत एक सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रश्न है ये कि लेखन आखिर हम कर क्यों रहे हैं, किसके लिए कर रहे हैं? तो मेरा तो ये मानना है कि यदि आप में अनुभव और अनुभूति के पायदान सकारात्मक हैं तो आप जो चीज़ अपने आसपास के परिवेश में सामाजिक रूप में ले रहे हैं, पारिवारिक रूप में ले रहे हैं, राष्ट्रीय स्तर पर ले रहे हैं, तो यह प्रेरणा भी वहीं से आती है और लेखन का क्षेत्र भी वहीं से आता है। इसलिए मेरा तो ये रहता है कि हम अपने परिवेश में, अपनी प्रकृति में रमे रहें और वहाँ से कोई चीज़ लें या कोई आपको आ, कोई ऐसी दृष्टांत आपके मन में उत्पन्न होता है, कोई भाव उत्पन्न होता है, तो उसे आप कथा, कहानी, कविता, निबंध, आलेख के माध्यम से समाज के समक्ष रखें, क्योंकि आपने वो चीज़ समाज से ली है और समाज को ही एक दिशा प्रदान करने के लिए, एक सकारात्मक पहलू से उससे रूबरू कराने के लिए, उससे आत्मसात कराने के लिए या उससे साक्षात्कार कराने के लिए समाज को ही दे रहे हैं, इसलिए कि समाज में चेतना का जागरण हो, उसमें प्रेरणा का विकास हो और उसकी एक दिशा निर्धारित हो जाए। लेखक का यही कर्तव्य होता है, क्योंकि वो समाज से ले और समाज को इस रूप में दे कि वो समाज अपने विकास के मार्ग पर स्वतः ही बढ़ने लगे। आपका लेखन तो उनको एक आधार प्रदान करता है और लेखक का यही दायित्व होता है। मैं उस दायित्व में एक प्रयास कर रहा हूँ, मेरी यात्रा जारी है दिनेश जी।
जी। जोशी जी, अभी हाल ही आपकी सर्वाधिक प्रचलित एक पुस्तक आई है, उसके बारे में आप बताएँ ना।
जी। हाँ हाँ बिल्कुल दिनेश जी, अच्छा है, चलो आप इतना बिल्कुल करंट अवेयरनेस रखते हैं। मेरी अभी अभी समीक्षा की एक किताब आई है, अनुभूति के पथ पर जीवन की बातें। तो इस अनुभूति के, जैसा मैंने अभी बताया कि अनुभूति का पथ है समाज का भी, परिवार का भी, राष्ट्र का भी, तो मैंने वहीं से चीज़ ली और अपने क्षेत्र के लेखकों ने, राष्ट्रीय स्तर के लेखकों ने जो भी चीज़ लिखी वो समीक्षा के लिए मेरे पास भेजी, तो मैंने उनकी समीक्षाएँ लिखी।
बिल्कुल।
आखिर समाज में इन्होंने क्या लिया, क्या दिया और क्या देना चाहते हैं, इस रूप में लाने के लिए मेरी एक समीक्षा की पुस्तक है, जिसमें लगभग निन्यानवे सौ पुस्तकों की समीक्षाएँ हैं और उसमें आलेख हैं, जिसमें नागार्जुन के हैं, अपने यहाँ के प्रसिद्ध साहित्यकार दयाकृष्ण जी विजय के कहानियों पे ऊपर है, नरेंद्र नाथ जी की कहानी कला पे जो उनका शोध ग्रंथ आया हाड़ौती अंचल की गद्य परंपरा पे, उस पर कुछ आलेख हैं, कुछ समीक्षाएँ हैं।
बिल्कुल।
तो ये एक बहुत मतलब अभी कुछ ही दिनों पूर्व ये समीक्षा की पुस्तक मेरी आई है। ये यात्रा जारी है समीक्षा की।
जी। जोशी जी, आज जो साहित्य लिखा जा रहा है वो मूल रूप से समाज को भटकाने जैसा है।
जी। हाँ हाँ।
जो वास्तविक साहित्य जो समाज को एक नई दिशा देता है, वो अब सामने नहीं आ रहा।
जी। हाँ हाँ।
आप जैसे पहले जो आप लोगों की जो कविताएँ या कथा जो अखबारों में छपती थी लोग उसको बड़ी उससे पढ़ते थे।
हाँ। जी। पढ़ते थे, हाँ।
आज देखने को नहीं मिलती।
बिल्कुल बिल्कुल।
इसका कारण क्या मानते हैं आप?
जी दिनेश जी, बहुत बढ़िया बात करी आपने कि भाई जो चीज़ पहले हमें, मुझे याद है कि जब मैं कोई आलेख लिखता था तो साइकिल से रामपुरा के तीन अखबार, धरती करे पुकार, देश की धरती, जन जागृति पक्ष, ये ये अखबार वहाँ थे तो मैं वहाँ देने जाता था।
जी। जी।
नवज्योति का कार्यालय छावनी में था, उस समय वहाँ देने जाते थे।
जी।
तो ये एक एक उस समय जो है प्रिंट मीडिया का एक ये था कि कोई ना कोई कॉलम या कोई ना कोई अपने आसपास के परिवेश की चीज़ें सकारात्मक रूप से सामने आए और लेखक उसमें बहुत उत्साहित तरीके से भाग लेते थे।
जी। जी।
जहाँ तक भटकाव की स्थिति है, क्योंकि एक तो ये है कि लेखन जो है वर्तमान संदर्भों में इतना ज़्यादा प्रक्षेपित हो गया है कि लेखक स्वयं अपनी विधा को छोड़कर ऐसी विधा अपना रहा है कि जिससे मैं छप जाऊं या जल्दी से समाज के रूप में आ जाए।
जी। बिल्कुल।
वो जल्दबाजी का कारण या प्रक्षेपित की गई विषय वस्तु समाज के लिए सकारात्मक वातावरण तैयार नहीं कर सकती। लेखक स्वयं को, क्योंकि अभी मैं प्रिंट मीडिया के साथ साथ आप जानते हो अपन जिस रूप में बैठे हुए हैं, अपना ये जो सोशल मीडिया है इसका बहुत प्रभाव रहा।
बिल्कुल
तो इसमें सबसे ज़्यादा व्हाट्सएप, फेसबुक का ये रहा कि जो चीज़ लिखी तुरंत छप जाती है।
बिल्कुल।
तो उससे क्या होता है कि एक अध्ययन की प्रवृत्ति लोगों के जो अवकाश था पहले कि एक कोई चीज़ अपन लिखने भेज रहे हैं तो कम से कम पंद्रह दिन में छप रही है और वो छप के आती है तब तक अपना अध्ययन, मन, मनन और चिंतन चलता रहता था।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
आज तो स्थिति ये है कि अभी एक घंटे में हमने कोई चीज़ लिखी और तुरंत फेसबुक पे डाल दी और उसके बाद दूसरे घंटे में फिर अपन ने कोई चीज़ डाल दी। तो इसमें यह है कि एक बहुत ठहराव की स्थिति लाते हुए, एक स्थैर्यता प्रदान करते हुए ये मीडिया जो है बहुत अच्छा मंच है समाज को दिशा देने के लिए। इसमें भटकन के दायरे उसी प्रमाण में है जितना आपका सकारात्मक सृजन है। बस मूल रूप से लेखक को या चिंतक को या जो सामाजिक परिवेश में जो काम कर रहे हैं उन लोगों को इसमें एक ये एक तरह से वो संतुलन बिठाना बहुत ज़रूरी है कि आप समाज को इन माध्यमों से, चाहे प्रिंट मीडिया हो चाहे वो सोशल मीडिया हो, आप ऐसी कोई चीज़ दें जो आपको स्वयं को अच्छी लगे या आपका परिवार उसको देख सके, पढ़ सके। यही बालकों में अपन देने का प्रयास करते हैं। इसलिए इतना ज़्यादा भटकाव तो नहीं हुआ। हाँ, ये ज़रूर है, ठहराव ज़रूर आ गया कि भटकन की स्थिति चल रही है तो थोड़ी सी चल रही है, फिर उसके बाद वापस अपनी स्थिति लाने के लिए कुछ लोग अभी भी प्रयासरत हैं और हमारे साहित्यिक, सांस्कृतिक, कला, सामाजिक, धार्मिक और इधर से ये ये जो सोशल रूप से जो समाज सेवा का काम करते हैं, वे लोग पूरी तरह से इस तन्मयता से जुड़े हुए हैं कि हमारा समाज उन्नति के मार्ग पे तो बढ़े ही, लेकिन एक संस्कारवान समाज हमारे सामने आए ताकि हमारी आने वाली पीढ़ी भी उस भटकाव की स्थिति से आगे आए।
जोशी जी,
हम्म।
बाल साहित्य आज देखने को नहीं मिलता।
हम्म हम्म। हाँ हाँ।
उस समय आप लिखा करते थे और छपती थी तो बच्चे भी पढ़ते थे, संस्कारित होते थे।
हाँ। बिल्कुल। होते थे हाँ।
आज ये चीज़ नहीं उनके सामने आती ही नहीं है, तो इस पर क्या कहना चाहेंगे आप?
हाँ हाँ बिल्कुल। नहीं, बिल्कुल अच्छा प्रश्न किया आपने, क्योंकि पहले चंपक, नंदन, कुछ पत्र पत्रिकाएँ ऐसी थी कि बच्चे, हम खुद भी पढ़े हैं उसमें।
जी।
हमने भी बहुत इंतज़ार रहता था कि इसमें ये कहानी आई, उसमें वो बच्चों की ये कहानी आई और चित्रात्मक कहानियाँ आती थी, तो वो पढ़ने में एक वो रहती थी। आजकल क्या है कि ये कुछ पृष्ठ, मतलब प्रिंट मीडिया में भी और सोशल मीडिया में भी बाल साहित्य के नाम पे बहुत कम बच्चों को वो करने की प्रेरणा दी जाती है।
जी।
लेकिन फिर भी हमने कुछ छोटी-छोटी कविताएँ लिखी थी तो छपी, लेकिन बाल साहित्य लिखना बहुत कठिन कार्य है, क्योंकि उसमें बच्चों का निर्माण करने के लिए स्वयं में निर्माण करना जरूरी होता है। खुद को बच्चा बनना पड़ता है, एक बालक बनना पड़ता है कि मैं पाँचवीं क्लास के बच्चे के स्तर पर मैं क्या सोच सकता हूँ, वो बच्चा क्या सोचता है, यदि कोई चीज़ पढ़ेगा तो वो क्या ग्रहण करेगा और उसका क्या परिणाम आएगा।
बिल्कुल।
ये चीज़ देखते हुए हम बाल साहित्य लिखें। आपने अच्छा प्रश्न किया। मेरी अभी बाल साहित्य अकादमी, पंडित जवाहरलाल नेहरू बाल साहित्य अकादमी से एक पुस्तक आई है, मेरी पहली बाल कथा साहित्य की पुस्तक आई है, उसका शीर्षक है बदल गया मिंकू। उसमें यही बात है कि एक मैं एक दृष्टांत आपको बता दूं कि भाई एक उसमें क्योंकि एक बंदर रहता है, उसकी पूंछ किसी कारण से कट जाती है क्योंकि वो शैतानी बहुत करता है, तो बच्चों को ये पता लग गया कि इसने शैतानी करी, इसका परिणाम ये आया।
हाँ, बताएँ बताएँ बताएँ।
अब उसको सब चिढ़ाते भी हैं कि तू कुछ भी नहीं कर सकता, लेकिन उसकी माँ ने एक सीख दी कि बेटा ये सब तो कुछ हो गया, लेकिन अपने में परिवर्तन लाओ, जो तुम में शक्ति है उसको अपने में जगाओ, और तुम क्या नहीं कर सकते, तुम्हारी पूंछ कट गई तो क्या हुआ, तुम अपने में सुधार करो।
बिल्कुल। बिल्कुल।
फिर एक दिन एक उनके साथी में से कोई डूबता हुआ जाता है तो उनको बचाने के लिए सब खड़े हो जाते हैं, लेकिन कोई बचा नहीं पाता, कोई हिम्मत नहीं कर पाता नीचे उसमें तालाब में जाने की। फिर ये मिंकू ही अपनी कटी पूंछ के सहारे एक पेड़ की डाल जो वहाँ पे तालाब के किनारे थी उसके सहारे खिसकता हुआ जाता है और उसको बचा लेता है। इसमें उसकी ये छाती छिल जाती है, सब जगह हो जाता है, घाव हो जाते हैं, लेकिन वो उसने एक प्रेरणा लेके एक अच्छा काम किया, समाज को कुछ दिया, तो इससे बच्चों को एक बहुत बड़ी प्रेरणा मिलती है कि भलाई कुछ भी है, शैतानी तो बच्चों का स्वभाव है, उस शैतानी को सकारात्मक रूप से शक्ति में बदलने का काम माता-पिता, शिक्षक और समाज के उन जिम्मेदार लोगों का है कि वो बच्चों को एक दिशा दे दे और उसमें जो नैसर्गिक प्रतिभा है उस प्रतिभा को तराशने में सहयोग करे।
बिल्कुल। बिल्कुल।
उसमें यह बाल साहित्य बहुत बड़ा योगदान कर रहा है। अपने यहाँ पे हाड़ौती अंचल में भी कई लोगों की बाल साहित्य की पुस्तकें आई हैं और अच्छी ये एक दिशा बोधक पुस्तकें हैं। तो ये एक एक अच्छा प्रयास हो सकता है बच्चों को देने के लिए। लेकिन इसमें एक बात ज़रूर है, इन पुस्तकों को जो है बच्चों तक पहुंचना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल।
लाइब्रेरी संस्करण से नहीं जाएगी बच्चों के पास, विद्यालय स्तर पर जाएगी तो वहाँ पे विद्यालय में केवल एक कालांश से काम नहीं चलेगा, हमें एक बिल्कुल एक कालांश देना पड़ेगा कि ये किताब में, इसमें आपको ये किताबें पढ़ना ही है। तो उनमें एक रुचि जागृत होगी कोई कहानी पढ़ने की, कोई ये करने की, तो उनमें अपने आप में एक ये होगा कि यार मैं ये जो कहानी में लिखा है ये तो मैं कर सकता हूँ, इसने जो पेंटिंग बनाई है मैं भी कर सकता हूँ इसने, क्योंकि आज ग्रामीण क्षेत्र में देखो दिनेश जी, इतनी प्रतिभा है विज्ञान की या इसमें कला की कि वो बच्चे विज्ञान के मॉडल खेल खेल में बना लेते हैं।
जी। बिल्कुल सर।
लेकिन मैं कुछ मैं विज्ञान का अध्यापन से जुड़ा जी विज्ञान से, तो मैंने कई बच्चों को उसमें आगे बढ़ने की प्रेरणा दी। तो उनके लिए एक सहायक सामग्री होना जरूरी होती है, तो वो बच्चों को अपने स्तर पर इन बाल साहित्य के माध्यम से पहुंचाई जा सकती है। तो ये बाल साहित्य बहुत महत्वपूर्ण एक मार्ग प्रशस्त करता है बच्चों के व्यक्तित्व विकास में।
जोशी जी, आपकी मौलिक कृति कृतियाँ कौन कौन सी है जिसमें सर्वाधिक कृति कौन सी वो है?
हाँ। अच्छा, मैं मैं मेरी सारी मतलब ये मौलिक कृतियों में मेरी ये पांच कहानी संग्रह आए हैं, जिसमें पहला कहानी संग्रह खामोश गलियारे था, उसके बाद कैनवास के परे आया, फिर कुहासे का सफ़र, फिर बिंधे हुए रिश्ते, फिर अभी अभी ये सुलगता मौन संग्रह अभी आया है।
जी।
इस बीच में मेरे दो उपन्यास आए, जिसमें चीखते चौबारे उपन्यास था जो 2004 में आया था, और उसके बाद रिश्ते व रिश्ते एक उपन्यास आया जो जैसा कि शीर्षक से ही है कि पारिवारिक रिश्तों में किस तरह से रिसाव आ गया है, ये ये उसमें उसका एक प्रतिपाद्य है। इसके अतिरिक्त मेरी जो है ये समय समय पर कला समीक्षाएं वगैरह जो है प्रकाशित होती रहती हैं।
बिल्कुल।
साथ ही ये समीक्षा की पुस्तक जिस पे अपन ने अभी चर्चा की, तो ये सारी मैंने संकलित उसमें कर दी है।
जी जी।
मेरा ये प्रयास रहा, बिल्कुल वो लोग पूछते भी हैं कि समीक्षा की पुस्तक लाने का क्या ये है, तो मैं ये कहता हूँ कि मेरे क्षेत्र के लेखकों को आगे लाने के लिए या उनकी किताबों से परिचित कराने के लिए यदि कोई माध्यम है तो समीक्षा की पुस्तक हो सकती है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
समीक्षाएं पत्र पत्रिकाओं में अब उस त्वरा से नहीं छपती जैसे पहले आपने अपना पहला प्रश्न किया था, तो उस तरह से नहीं आती, छः छः एक एक साल लग जाते हैं।
जी। बिल्कुल।
लेकिन ये सोशल मीडिया का ये प्रभाव रहा कि मेरा एक फेसबुक पे एक कॉलम चलता है समीक्षा का ही, उसमें मैं समीक्षाएं लोगों की जो जो आती है मैं देता रहता हूँ।
जी। बिल्कुल।
तो ये भी एक मौलिक सृजन से कम नहीं है। इसी तरह से एक अनुवाद की पुस्तक आई है जो केंद्रीय साहित्य अकादमी के सहयोग से आई है, उसको मेरे को अभी राजस्थान राजस्थानी भाषा साहित्य अकादमी से बाबूजी चतर सिंह पुरस्कार घोषित हुआ है अनुवाद का।
जी। जी।
तो वो मैंने वो उर्दू कहानी संग्रह का राजस्थानी हाड़ौती में जो है वो अपना अनुवाद किया है।
जी।
तो अनुवाद करने से कई क्षेत्रों के, अलग क्षेत्रों के जो लेखक हैं उन्होंने अपने क्षेत्र से समाज को देने के लिए क्या प्रयास किया, वो अपने यहाँ के लोग भी जानें।
जी।
ये अनुवाद का सबसे बड़ा एक अवसर रहता है, फ़ायदा भी रहता है, लाभ भी रहता है कि रचनाकार भी उसको पढ़ें और जो अध्येता हैं साहित्य के, वो भी उसको जानें।
जोशी जी, साहित्यिक क्षेत्र में आपकी कोई बड़ी उपलब्धि उपलब्धि जैसे कोई पुरस्कार आपको मिले हों, वो आप दर्शकों को बताएँ।
हाँ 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 हाँ। हाँ दिनेश जी, पुरस्कार और सम्मान तो जो है मूल्यांकन होता रहा समय समय पर और मुझे राष्ट्रीय स्तर पर लगभग सात आठ पुरस्कार मिल चुके हैं। अपने जो है यहाँ पे जिला प्रशासन की ओर से भी मुझे सम्मानित किया जा चुका है साहित्य के क्षेत्र में। और कहानी के क्षेत्र में मुझे अभी प्रेमचंद पुरस्कार दिल्ली में मिला। प्रेमचंद पुरस्कार ही अपने विकल्प की संस्था ने, जो राष्ट्रीय स्तर की संस्था है, उन्होंने दिया। और ये भावराव देवरस एक संस्था है राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय स्तर की, उन्होंने मुझे कथा साहित्य के युवा कथाकार के क्षेत्र में मुझे सम्मान दिया है। तो मूल रूप से मुझे कथा और समीक्षा के क्षेत्र में जो पुरस्कार मिले उससे मुझे प्रेरणा मिलती रहती है। और स्थानीय और राज्य स्तर पे या अपने यहाँ पे जिला स्तर पे भी जो समय समय पर जिन संस्थाओं ने लगा, उनको समुचित लगा और मूल्यांकन किया, तो मुझे समय समय पर सम्मानित कर एक मुझे अवसर तो दिया ही, लेकिन एक ज़िम्मेदारी भी दी कि आपको अपना लेखन इस सम्मान के साथ इसलिए करना है कि आप पे ये ज़िम्मेदारी आई है कि जिस तरह से मूल्यांकन हुआ है उसी तरह से आप आगे बढ़ते रहें और समाज को एक प्रेरणा देते रहें। ये मेरा एक एक अवसर रहा या सहयोग रहा लोगों का कि मुझे आगे बढ़ने की प्रेरणा मिलती रही।
जोशी जी, आज की युवा पीढ़ी को क्या संदेश देना चाहेंगे आप साहित्य के माध्यम से?
बिल्कुल बिल्कुल दिनेश जी, अच्छा प्रश्न है। आज की युवा पीढ़ी सृजनात्मकता को लेके बहुत सजग है। वो विज्ञान के क्षेत्र में और अपनी पढ़ाई के क्षेत्र में ज़्यादा सजग रहे हैं और कुछ जो कला के क्षेत्र में जो युवा हैं, मैं उनसे यही कहना चाहता हूँ कि अपने परिवेश और प्रकृति से कभी दूर न रहें, स्वयं से संवाद स्थापित करने की चेष्टा करें, प्रयास करें और अपने संवाद को अपने परिवेश के साथ आत्मसात करते हुए, चाहे उसे कला के माध्यम से उभारें, संगीत के माध्यम से उभारें, लेखन के माध्यम से उभारें, उससे आप स्व अनुशासित भी होंगे, मित्रों को भी अनुशासित करेंगे और समाज को भी एक नई दिशा देने में अपना अहम रोल अदा करेंगे, अपना एक अहम किरदार अदा करेंगे, जिससे आपका पारिवारिक, सामाजिक और राष्ट्रीय तीनों स्तर पे आप कुछ ना कुछ समाज को दे सकें और एक सकारात्मक संदेश आपके मित्रों तक जाए, आपकी पीढ़ी तक जाए, क्योंकि आने वाली पीढ़ी ही भविष्य होती है, चाहे वो राष्ट्र के लिए हो, कला के लिए हो, संगीत के लिए हो या साहित्य के लिए हो। ये युवा पीढ़ी बहुत अच्छा काम कर रही है। ये मुझे ये ये सारी जानकारी जो है, ये सोशल मीडिया का सबसे बड़ा लाभ ये रहा कि नई पीढ़ी को एक एक अवसर मिलता है अपने आप को व्यक्त करने का, और वो सकारात्मक रूप से व्यक्त करते हैं तो निश्चित रूप से ये नई पीढ़ी अपना काम करेगी और आने वाले, अब मुझे बहुत संभावनाएँ हैं इसकी कि हम इस चीज़ को देख रहे हैं।
जोशी जी, जाते जाते हम आपसे एक कविता दर्शकों तक पहुंचाना चाहेंगे। <laughs> आप अपनी जो पसंदीदा जो रचनाएँ आप सुनाएँ।
बिल्कुल बिल्कुल दिनेश जी, जैसा अभी अपनी चर्चा हो रही थी कि कुछ मैंने लिखे हैं, तो एक एक प्रचलित और सर्व पसंदीदा गीत जो लोग पसंद करते हैं, मैं आपको उसकी दो एक बंद आपको सुनाता हूँ।
बताएँ, सुनाएँ।
गीत जो प्रकृति से संबंधित है। रे बंधु तेरा कहाँ मुकाम, रे बंधु तेरा कहाँ मुकाम, भोर हुई जब सूरज निकला, भोर हुई जब सूरज निकला, छूटा तेरा धाम रे बंधु तेरा कहाँ मुकाम, रे बंधु तेरा कहाँ मुकाम। पहले हम तुम मिल रहते थे, गाते और नचते रहते थे, पहले तुम हम मिल रहते थे, गाते और नचते रहते थे। अब तो तुमने तोड़ा नाता, अब तो तुमने तोड़ा नाता, बिगड़े काम तमाम रे बंधु तेरा कहाँ मुकाम, रे बंधु तेरा कहाँ मुकाम। कटे पेड़ और धरती नंगी, खाने की है सबको तंगी, कटे पेड़ और धरती सहमी, खाने की है सबको तंगी। आदमियों के जंगल उग गए, आदमियों के जंगल उग गए, तपिश फैली हर ग्राम रे बंधु तेरा कहाँ मुकाम। अंतिम बंद पेश कर रहा हूँ, है तो बड़ा गीत, लेकिन ये वाणी में तो कपट का जाला, नैनों में नफरत का काला, वाणी में तो कपट का जाला। नैनों में नफरत का काला, स्नेह की सरिता सूख गई अब, स्नेह की सरिता सूख गई और सूने नयन तमाम रे बंधु, तेरा कहाँ मुकाम रे बंधु, तेरा कहाँ मुकाम। भोर हुई जब सूरज निकला, भोर हुई जब सूरज निकला, छूटा तेरा धाम रे बंधु, तेरा कहाँ मुकाम रे बंधु, तेरा कहाँ मुकाम।
ये थे हमारे साथ साहित्यकार विजय जी जोशी। आप हमारे स्टूडियो में पधारे, बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद सर।